दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। आज हम बात करेंगे कि विश्व मानचित्र पे किस तरह से कुछ देश साथ आ रहे हैं, नए समझौते हो रहे हैं, इनके पीछे की कहानियां क्या हैं। उससे पहले जर्मनी की बात संक्षेप में। जर्मनी में चुनाव हुए और सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी एसडीपी बहुत कम मार्जिन से सबसे बड़ी पार्टी के रूप में सामने आई और इस तरह से 16 साल से एंजेला मार्केल का जो शासन चल रहा था उसका वह दौर समाप्त होता है, क्योंकि जर्मनी में बहुत समय लगता है, जिस तरह से गठबंधन होते हैं, जिस तरह से सरकार बनती है, इस पर हम बात आगे आने वाले एपिसोड्स में अपनी करेंगे। आज हम NewsClick के एडिटर इन चीफ प्रबीर पुरकायस्थ से बात करने जा रहे हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नए गठबंधन हुए हैं, नए समझौते हुए हैं, जिनका महत्व इस बात से है कि पिछले दिनों जब न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा की जो बैठक चल रही थी, उसके साथ-साथ QUAD पर बातचीत हुई, उसकी मीटिंग हुई, उसके साथ-साथ एक नया गठबंधन भी हमारे सामने आया जिसे AUKUS कहते हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। प्रबीर, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह से संयुक्त राष्ट्र महासभा की जो बैठक न्यूयॉर्क में हुई, उसमें दुनिया भर के तमाम नेता, तमाम सरकारों को, देशों को रिप्रेजेंट करने वाले नेता वहाँ मौजूद थे। ठीक उसी समय जो बैठक हुई QUAD की, और QUAD के साथ साथ एक नया जो फॉर्मुलेशन 15 सितंबर को बना है, उसकी भी बैठक हुई। यह QUAD क्या है, इसकी जो बैठक हुई, इसका क्या महत्व है, क्योंकि यह बना था या सक्रिय हुआ था ये कह सकते हैं 2017 में। अमेरिका के जो इससे पहले के राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप, उनका ये काफ़ी प्रिय प्रोजेक्ट था। तो इस बैठक और QUAD का क्या अर्थ है, किस तरह की जो बैठक है उसका नतीजा क्या निकला, हम कैसे देखें QUAD की इस बैठक को?
देखिए, पहले तो एक QUAD है क्या चीज़, ये जंतु है क्या, ये साफ नहीं है, क्योंकि मालाबार नेवल एक्सरसाइजेस होते हैं, जो नौसेनाएं जो उन मुल्कों की जो QUAD में है उनकी एक्सरसाइज होती है, अमेरिका, Australia, Japan, India. अब हम कहते हैं कि मालाबार एक्सरसाइज से QUAD का कोई मतलब नहीं है। अब QUAD चार, यही चार देशों की बीच बीच पे मिलना होता है। क्या एक सामरिक पैक्ट के तरह है, एक सामरिक अंडरस्टैंडिंग है, मिलिट्री अलायंस के रूप में है या और कुछ है, इसका कोई साफ मानचित्र अभी तक पेश नहीं किया गया है। इस बीच में जो आपने कहा AUKUS आ गया, जो कि उसमें अमेरिका भी है, Australia भी है, वो QUAD में भी है, QUAD में चार देश है, और तीसरा वहाँ पर Britain ब्रिटानिया है, UK है वहाँ पर।
AUKUS से भारत बाहर हो गया,
बा हम नहीं है और AUKUS में इंग्लैंड आ गया, ब्रिटानिया आ गया।
इंग्लैंड
तो ये तो ये जो चीज़ें हैं इस पर काफ़ी ओवरलैप्स कह सकते हैं। मालाबार एक्सरसाइज, QUAD और इसके साथ साथ AUKUS पे काफ़ी ओवरलैप्स है, पर इनका अलग अलग पहलू क्या है ये किसी को साफ नहीं है। मुझे नहीं लगता QUAD के जो नेताएं हैं उनको भी ये काफ़ी साफ कुछ साफ है। तो एक वक्त तो ये भी बात की जा रही थी Nato तो भूत की बात है, भविष्य QUAD की है, पर Nato एक सामरिक समझौता था, एक मिलिट्री पैक्ट है, और वो था यूरोप के लिए और ख़ास तौर से सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़। तो अब जो है चीन के ख़िलाफ़ अगर है तो Nato का क्या महत्व है? Nato एक दुनिया के रूप में एक सामरिक पैक्ट की तरफ उस तरफ बढ़ रहा था, तो हम हिंदुस्तान तो उसमें शामिल नहीं होना चाहते, भारतवर्ष ने Nato ज्वाइन नहीं करेगा तो साफ है। तो इसके जगह पर चीन को रोकने के लिए अगर QUAD की कल्पना की गई थी तो इसका सामरिक पैक्ट नहीं है तो है क्या? तो इस बार QUAD की जो स्टेटमेंट्स हैं आप देखेंगे सब सॉफ्ट क्षेत्रों में कह सकते हैं। हम कुछ स्कॉलरशिप्स देंगे, हम कुछ वैक्सीन्स की बात करेंगे, हम चिप्स कैसे बनाना है इसकी चर्चा करेंगे, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बातचीत करेंगे। तो ये सब इकोनॉमिक इश्यूज़ पे बातें करेंगे, पर इससे क्या निकलेगा, कैसे इसका रूप रूपांतर होगा कि इसकी रूपरेखा जो कैसे आंकी जाएगी, इसका कोई क्लैरिटी नहीं है।
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि पहले ऐसा लगता था कि इसके सामरिक हित हैं, QUAD मतलब चार पहिए, मतलब चार खंबे हुए कि चार खंबे हैं, चार देशों के चार खंबे हुए। एशिया में इसकी बढ़ती हुई भूमिका के तौर पे भी देखा जा रहा था इसको। तो इस बार आप आपका जो विश्लेषण है उससे लगता है कि इसका जो सामरिक महत्व था चीन के इर्द गिर्द वाला, वह कम दिखाई दिया मीटिंग के बाद जो बयान जारी हुआ।
मुझे लगता है कि मुझे कि समझ नहीं आ रहा है, ये तो अलग बात है, हो सकता मेरी समझ कम हो, पर क्या चार देशों के नेताओं को समझ में आ रहा है, ये मेरा मुख्य सवाल है। क्योंकि मालाबार एक्सरसाइज यही चार मुल्कों में होता है, तब तब तो लग रहा था QUAD मालाबार एक्सरसाइज का एक एक्सटेंशन है, वो बड़े रूप में उसको आंक रहे हैं।
मालाबार एक्सरसाइज थोड़ा सा बताइए, मालाबार एक्सरसाइज में क्या होता है?
मालाबार एक्सरसाइज नेवल एक्सरसाइज है, नौ सेनाएं चार मुल्कों की, नौ सेनाएं मिल के यही चार से मुल्कों की वहाँ नेवल एक्सरसाइज करते हैं, जिसका मुख्य उद्देश्य होता है फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की जो बात करते हैं उसको लेके।
एक साथ
तो चीन के तट के पास वो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन करने की बात होते। अगर आप मानचित्र को देखें, मानचित्र देखेंगे, ये इंडो पैसिफिक जो बात कही जा रही है, एक्चुअली पैसिफिक ओशन में अमेरिका है, Australia इंडियन ओशन में है पर एक कोने पे, साउथ ईस्ट एशिया और चीन के जो है उसमें साउथ, अब इंडियन ओशन का एक बहुत कम हिस्सा आता है पर बेसिकली पैसिफिक ओशन आता है। तो पहले ईस्ट एशिया अमेरिका को लेके बात होती थी कि वहाँ पर Japan है, वहाँ पर साउथ कोरिया है, वहाँ पर ताइवान है और अमेरिका के नौसेना की जो बेस है गुआम में है, हवाई में भी है, वो चीज़ Japan से ज़्यादा नज़दीक है अमेरिका से, ठीक है ना, अमेरिका मेनलैंड से। तो ये जो क्षेत्र है इसको तो सब समझते हैं कि पैसिफिक है। इंडो क्यों आया अभी तक हम लोगों को समझ में नहीं आया। ये पिछले करीब 10 साल से इंडो पैसिफिक की बातचीत की जा रही है। इसको हमें India को भी इसमें इस सामरिक अलाइनमेंट के साथ जोड़ने की कोशिश है लगता है। और आपने कहा कि चीन के खिलाफ है, सही है, चीन के खिलाफ अमेरिका एक हिसाब से एक नेक्स्ट कोल्ड वार छेड़ रहा है, वो देखने को आ रहा है ट्रेड को लेके और भी चीज़ों लेके। पर ये जो कल्पना QUAD हो, ऑक और AUKUS हो, जो भी है, इसका लगता है लक्ष्य है चीन और साउथ ईस्ट एशिया, क्योंकि साउथ ईस्ट एशिया एक ऐसा इलाका है जिसमें उस पर काफ़ी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, बड़ा मार्केट बन रहा है और वहाँ एक कंपटीशन है।
AUKUS हो।
और Australia अगर मानचित्र को देखेंगे तो Australia सामरिक रूप से उसका पास है। लगता है अमेरिका का इंटरेस्ट AUKUS में इसीलिए है कि साउथ ईस्ट एशिया इनका टारगेट है। चीन के खिलाफ जो बात फ्रीडम ऑफ नेविगेशन और एक दिन चर्चा करेंगे, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की जो बात कर रहे हैं साउथ चाइना सी में, वहाँ से जो मेन ट्रैफिक जाती है वो जाती है चीन को। तो चीन से सामान आती है या जाती है, वहाँ पर वही फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की बात अगर करें तो अमेरिका में वो नहीं जाता, ठीक है ना, वो जाता है चीन में सबसे ज़्यादा। इस पर एक बहुत ही हास्यास्पद एक कहते हैं एक एपिसोड एक था जो ऑस्ट्रेलियन टीवी में दो साल ढाई साल पहले दिखाया था। कहा था अच्छा हमारा जो है वहाँ पर क्या इंटरेस्ट है, और कहा कि हमारे वहाँ से सबसे ज़्यादा सामान आता है, वो कहाँ किससे आता है, चीन से आता है, और उसको हम वहाँ पर जो गार्ड करना चाहिए किसके खिलाफ गार्ड करना चाहिए, चीन के खिलाफ। तो कि अच्छा चीन के खिलाफ, चीन से सबसे ज़्यादा सामान आता है, उसको हम गार्ड करना चाहते हैं, इसका मतलब क्या है? तो तो ये एक हास्यास्पद चीज़ है।
जी।
Australia के सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर चीन है इस वक्त।
एक चीज़ जो समझ नहीं आती कि QUAD है जिसमें अमेरिका, Australia, भारत और Japan था, फिर उसके बाद उसके एक मकसद थे, कुछ समय से काम कर रहा था 2017 से, मतलब परिकल्पना तो पहले हुई लेकिन 2017 के बाद से वो काफ़ी सक्रिय था। उसका भी इलाका वही था, उसके भी निशाने पे चीन था। फिर उसके बाद 15 सितंबर 2021 को AUKUS हमारे सामने आता है, जिसमें Australia है, Britain है और अमेरिका है, तीन देश हैं यहाँ पर। तो ये जो तीन देश, मतलब उससे क्या उनको नहीं आ, हासिल हो पा रहा था? भाई कोई अगर मान लीजिए एक नेटवर्क बना है, गठबंधन है देशों का, कुछ मकसद के साथ है, उसका निशाना भी बहुत साफ था, दिखाई दे रहा था, तमाम Japan का भी बयान है समुद्र को लेकर, सारी चीज़ों को लेकर, तो फिर भारत को बाहर करते हुए इन तीन देशों का, Japan को, Japan और भा, भारत दो बाहर हुए और नज़र एशिया पर ही है, Australia का काफ़ी महत्व है।
नहीं, Japan को भी बाहर किया।
तो इसकी आपको क्या लगता है कि क्योंकि अमेरिका में भी सत्ता तब्दीली हुई, उसके बाद इस सत्ता तब्दीली के बाद बिडेन आए, बिडेन बहुत ज़्यादा मोदी मतलब उस तरह का रिश्ता नहीं है जैसा डोनाल्ड ट्रंप के साथ रिश्ता है, तो क्या इसको उस संदर्भ में भी देखा जा सकता है या इसका कुछ और कुछ कहानी क्या है? मतलब QUAD था, QUAD है और उसके साथ साथ AUKUS हमारे सामने आया, तो इसकी वजह आपको क्या लगती है?
तो एक तो है कि QUAD को सामरिक पैक्ट के तरह बनाने में Japan में भी विरोध है। हमारा उसमें हम आधा है, सामरिक रूप में आधा नहीं है। मालाबार एक्सरसाइज करते हैं, उसका भी लक्ष्य वही है, और सामरिक पैक्ट में नहीं जाना चाहती, ये भी हकीकत है। हम शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में भी, एससीओ में भी हम हैं, जहाँ पर चीन भी है, रशिया भी है। तो हमारा चीन के साथ ज़रूर संबंध बिगड़ा है, पर हम उसको क्या पूरी तरह से अमेरिका के साथ शामिल अप, अपने आप को करें? अगर साउथ चाइना सी में लड़ाई होती है, उस पर हमारा कोई स्टेक तो है नहीं। हिमालय लेक में लड़ाई होती है, उस पर तो और कोई आ नहीं सकता। तो इसीलिए सामरिक रूप से मुझे नहीं लगता हमारा कोई खास मकसद QUAD में होनी चाहिए। और Japan के भी इसीलिए एक इतस्तता है, उनकी भी एक ये है कि इसको तटस्थ है कि हाँ मालाबार एक्सरसाइज तक तो ठीक है, पर एक पैक्ट कर ले चीन के खिलाफ, क्योंकि Japan का भी बहुत बड़ा ट्रेड चीन से होता है।
तटस्थ हैं वो, कि वो देखेंगे।
तो ये सब वहाँ पर है। इंग्लैंड, ब्रितानिया इस वक्त यूरोप से बाहर हो गया है, ठीक है ना, ब्रेक्सिट हो गया है, तो वो अपना जगह ढूंढ रहा है और उसको अमेरिका के साथ मिलने के अलावा और कोई जगह मिल ही नहीं सकता। तो अमेरिका को, अमेरिका के जिसे कहते हैं लॉन्ग बोट जो कहते हैं, पिच्छू पिट्ठू होना, तो ब्रिटानिया के लिए समझ में आता है। Australia की बात जो है अभी तक समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि Australia में उनका पहला संबंध, आर्थिक संबंध एशिया और ख़ास तौर से चीन से काफ़ी रहा है। तो वो क्या सोचते हैं, चीन के साथ कम्पीट करके अमेरिका के सहारे साउथ ईस्ट एशिया में वो घुस सकते हैं ज़्यादा, ये उनके तस्वीर में क्या ये है? उनको एक चीज़ आप समझिए कि Australia, ब्रितानिया और अमेरिका में किस चीज़ की कॉमनैलिटी है सफ़ेद चमड़ा के अलावा? ये ये दो अंग्रेज़ों की सेटलर कॉलोनियल स्टेट्स है, ठीक है ना। इनका नस्ल जो है वो एक ही है। तो इसीलिए एक क्या नस्लवाद का एक नया, हमें एक नया चैप्टर देखने को मिल रहा है, जिसमें ब्रितानिया, अमेरिका, Australia मिलके फिर एशिया पे कब्जा जमाना चाहता है, साउथ ईस्ट एशिया पे। और यही चीज़ साउथ ईस्ट एशिया को अच्छा नहीं लग रहा है कि Australia को वो बहुत मित्र देश के रूप में नहीं देखते। Australia नस्लवाद का एक बहुत बड़ा अड्डा है और साथ साथ में साउथ ईस्ट एशिया में ख़ास तौर से इंडोनेशिया जैसे मुल्कों के साथ काफ़ी इनकी कॉन्ट्रडिक्शन रही है।
बड़ा अड्डा है।
बहुत सारे और भी चीज़ें इस बीच में है। तो इसीलिए Australia, UK और अमेरिका मिलके एशिया में दखलंदाजी करे इस तरह से जो आक आकुस कर रहा है, ये तस्वीर साउथ ईस्ट एशिया के लिए भी अच्छा नहीं है।
आपको उसमें हम्म।
उसका भी इसमें जो आ, उनका जो पुशबैक होगा, उनका जो लगेगा कि ये हमारा हित में नहीं है, ये तो हमारे यहाँ भी दखलंदाजी करेंगे।
हम्म हम्म।
तो चीन विरोधी भूमिका अगर इस तरह से निकल के आता है तो मेरे ख्याल से उनका इंटरेस्ट इसमें नहीं होता है। उनको पुराने चीज़ें याद आएगा, फिलीपींस अमेरिका का कॉलोनी रहा है, UK का इतिहास हम जानते ही हैं।
जी।
तो इस सब लेके मैं समझता हूँ कि एक एक बहुत बड़ा इस हिसाब से राजनीतिक व्यर्थता है इनकी कि इस तरह से एक कोalition बना के चीन का सामना करना चाहते हैं साउथ ईस्ट एशिया को लेके। इसका सिर्फ एक ही अर्थ हो सकता है कि Australia को नेवल बेस बनाना चाहते हैं, हवाई अड्डे के बेस बनाना चाहते हैं, और Australia जो अभी तक इसको स्वीकार नहीं किया था शायद इसको मानने के लिए इस वक्त तैयार है। इसीलिए उनको Nuclear Submarine की घूस दी जा रही है कि आप बड़े सामरिक रूप से आप बड़े शक्तिशाली बन जाओगे क्योंकि हम न्यूक्लियर सबमरीन्स आपको दे देंगे, पर 20 साल तो उनको सबमरीन बनने में लगेगा, तो तब तक आप हमारे न्यूक्लियर सबमरीन्स को अपना Australia में बेस बनने दो।
घूस दी जा रही है। हम्म।
ये मेरे ख्याल से इसकी कूटनीति या राजनीति का है, इसका यही चाल है।
तो आपको लगता है कि ये जो पहली मीटिंग है AUKUS की, इससे काफ़ी एजेंडा क्या साफ हो गया दिखाई दे रहा है? क्योंकि एक चीज़ बहुत साफ है कि ये तमाम देश जो बात कर रहे हैं, चीन को घेरने की बात है आर्थिक हिसाब से, सामरिक रूप से, इनमें निर्भरता चीन के पूरे के पूरे सामानों की भी बहुत तगड़ी है। अमेरिका में जिसको लेकर काफ़ी बात पहले के शासन में भी होती रही, अभी भी चिंता है। तो ये जो न्यूक्लियर वाला है, इसका आपको क्या लगता है कि विरोध होगा? न्यूजीलैंड ने सीधे सीधे बोल ही दिया कि
नहीं, पहले ज़रा देखें है क्या, ठीक है ना, हम जाते हैं इन चीज़ों पे बाद में। पहले देखिए कि सबमरीन्स जो थे फ्रांस से लोग खरीद रहे थे Australia, और वो सबमरीन डीजल सबमरीन्स थे।
फ्रांस के पास भी Nuclear Submarine है, वो हाईली एनरिच्ड यूरेनियम जिसे कहते हैं उससे वो चालित नहीं होता है, वो चलता है लो एनरिच्ड यूरेनियम से। लो एनरिच्ड यूरेनियम पे उस तरह से अंकुश नहीं है, बंदिश नहीं है, जो कि हाई एनरिच्ड यूरेनियम से पर है। हाई एनरिच्ड यूरेनियम को वेपन्स ग्रेड माना जाता है, बॉम्ब में भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। Australia एनपीटी के तहत वो नॉन न्यूक्लियर देश है, उसको बॉम्ब वेपन्स ग्रेड यूरेनियम देना एनपीटी का उल्लंघन है।
जी। उल्लंघन है।
और और भी जितने सारे बहुत सारे और भी अंकुश है उस पर Australia को उससे बाहर निकालना मतलब आप न्यूक्लियर एग्रीमेंट्स को एक हिसाब से तोड़ रहे हो। इसमें क्या इशू क्या है कि highly enriched uranium nuclear submarine में इस्तेमाल करना क्या एक्सेप्शन है न्यूक्लियर ट्रीटीज में? ये कहीं लिखा नहीं है। तो अभी तक जो ब्लैक एंड वाइट अगर देखेंगे तो highly enriched uranium bombs weapons grade uranium Australia को नहीं मिल सकता है। तो कैसे दे रहे हैं? तो क्या उसको एक जैसे हमको India को अल्टीमेटली न्यूक्लियर क्लब में ले लिया, क्या Australia को भी इस तरह से क्लब में ली जाएगी?
जी।
तो अगर एक एक्सेप्शन के बाद दो एक्सेप्शन होता तो नॉर्थ कोरिया और ईरान को क्यों नहीं ली जाएगी? आप खुद ऐसे क्यों कर रहे हो जाकि न्यू न्यू सामने जो न्यूक्लियर चुक्तियां हैं खुद क्यों तोड़ रहे हो? पहले भी हो चुका है। इसराइल को हमारे पास अभी सबूत है, लगभग दुनिया के सामने सबूत है कि ये जो न्यू, न्यूक्लियर जो बॉम्ब इसराइल ने बनाया है छुप के, इस छुप के नहीं था, अमेरिका के सहायता से बनाया है।
जी।
वो तस्वीर साफ है, कैसे कैसे बना उसकी पूरी ब्यौरा लोगों के पास है और सभी इसको जानते हैं। तो या क्या दूसरा एक्सेप्शन होगा? तब अगर Australia के लिए आप मानते हो, क्या अगर कोई और देश कहता है हम Nuclear Submarine बनाना चाहते हैं और इसीलिए हम high weapons highly enriched uranium करेंगे सेंट्रीफ्यूज से, तो क्या आप इसको मान लोगे? ईरान अगर कहता है तो मान लोगे? तो ये जो दोगलापन है, दोहरा आप कंप्लीट क्या कहते हैं दोगला पॉलिसी आप करना चाहते हो, ये अब सवाल है।
हम्म हम्म जी।
और अगर ये होगा तो मेरे ख्याल से जितने सारे न्यूक्लियर आपके सेफ गार्ड्स है दुनिया में, वो सेफ गार्ड के रीजन रिजीम जो है उस इस पर काफ़ी खतरा पैदा होगा। और ये सवाल ज़रूर सामने है, क्योंकि देख लीजिए सिर्फ Australia Australia को क्या मिल रहा है। Australia बहुत खर्चा करके, पहले से जो खर्चा था उस कम से कम ढाई तीन गुना खर्चा करके Nuclear Submarine खरीदेगा। वो मिलेगा बीस साल बाद।
हाँ, काफ़ी लंबा इंतज़ार है।
काफ़ी लंबा इंतजार है। तो अगर उसको उस वक्त Nuclear Submarine उसका प्रोटेक्शन के लिए चाहिए, 20 साल तो प्रोटेक्शन रहेगा नहीं। और 20 साल के बाद जो लालू जी कहते थे कल किसने देखा, 20 साल बाद किसने देखा।
<laughs> कम से कम ये तो दिखाई दे रहा है कि एक खतरनाक डिज़ाइन है इसके पीछे। चीन के खिलाफ एक तरह से युद्ध भूमि तैयार करने में अगले 10-15 साल में अमेरिका क्या करने जा रहा है, इसके लिए AUKUS जैसा एक गठबंधन तीन देशों के बीच में हुआ है। और निश्चित तौर पे ये पूरे के पूरे इस इलाके, एशिया और पूरा जो इलाका है, इसके लिए भी एक खतरे की घंटी है, क्योंकि सारे प्रयोग तो यहीं होने हैं, सारा सारी नज़र भी यहीं पर है।
नहीं देखिए, इस इस इससे भी बड़ा जो ख़तरा दुनिया के लिए है, न्यूक्लियर वेपन्स, अगर इसको हम नेचुरल मानते हैं देश के लिए, Australia को भी मिलता है, तो दुनिया में क्या और भी पाँच दस देश Nuclear Weapons बनाएंगे? तब क्या दुनिया कभी बिना Nuclear Weapons इस्तेमाल किए रहेगा? अगर Nuclear Weapons इस्तेमाल होता है, इसके बाद सामरिक शक्ति की कोई ज़रूरत ही नहीं होगा, क्योंकि दुनिया रहेगी नहीं। तो ये जो स्थिति है वो कैलकुलेशन हो चुकी है।
दुनिया है। हम्म।
400 मेगाटन की बॉम्ब अगर विस्फोट होता है तो दुनिया की सिविलाइजेशन नहीं बचेगी।
तो इस पे हम नज़र बनाए रखेंगे और मुझे लगता है पूरी दुनिया की चिंता इस ओर होनी चाहिए, क्योंकि देश तो है ही है, लेकिन पूरी दुनिया को बचाना और एक देश के खिलाफ मुहिम छेड़कर पूरी दुनिया को युद्ध में ढकेलना बहुत ही ख़तरनाक है। तो उम्मीद की जाए कि आने वाले दिनों में बाकी देश इस तरह की जो पूरी की पूरी योजना बनी है AUKUS के ज़रिए, इसका विरोध करेंगे और एक इंटरनेशनल माहौल बनेगा। बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए। धन्यवाद।